हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का अपने इस चैनल पर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो पर मैं बात करने वाला हूं डायोड के बारे में। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास यह डायोड है। कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे कि मान लीजिए अगर आपके पास उदाहरण के लिए सोलर पैनल है और सोलर पैनल पर भी डायोड लगे होते हैं, तो कभी-कभी दोस्तों जब आप उल्टा कनेक्शन कर देते हैं तो सोलर पैनल का ये जो डायोड है तो जल जाता है, ख़राब हो जाता है। अगर दोस्तों आपको सेम एम्पियर का जो डायोड है नहीं मिल पाता है तब दोस्तों आप क्या करेंगे, तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको डायोड का ampere बढ़ाना बताऊंगा कि आप किस प्रकार से डायोड का ampere बढ़ा सकते हैं। अगर आपके पास सेम एम्पियर का डायोड नहीं है तो दोस्तों आप किस प्रकार से डायोड का ampere बढ़ाकर लगा सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों अगर आपके सोलर पैनल पर 15 एम्पियर का अगर डायोड लगा हुआ है और आपके पास 6 एम्पियर का डायोड है तो दोस्तों आप क्या करेंगे जिससे कि आपका जो ampere है तो बढ़ जाए। तो दोस्तों आप क्या करेंगे कि ये जो आपका डायोड है तो आपको इस प्रकार से दो डायोड को लेना है और यह इसका कैथोड वाला पॉइंट है जहां लाइन लगा हुआ है और यह इसका एनोड वाला पॉइंट है। तो दोस्तों आपको दोनों को ही आपस में पैरेलल करके आपको इस प्रकार से कैथोड कैथोड और इसका जो एनोड है तो एनोड एनोड आपको इस प्रकार से जोड़ देना है। और अगर आपके सोलर पैनल का डायोड जल जाता है, अगर सेम एम्पियर का आपके पास नहीं है तो दोस्तों आप इस प्रकार से जो ampere है तो बढ़ा सकते हैं। इसका जो ampere है तो आपका डबल हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों अगर यह छः एम्पियर का है, अगर आपने दो लगा दिया है तो आपका यह जो ampere है तो दोस्तों इसका आपका छः का डबल हो जाएगा, तो यह आपका बारह एम्पियर का हो जाएगा। इसी प्रकार से आप और भी अगर इसका ampere बढ़ाना चाहते हैं तो दोस्तों इसी प्रकार से आपको डायोड को पैरेलल में लगाना होता है। आप देख सकते हैं मेरे पास ये चौवन जीरो आठ है। अगर दोस्तों आप इसका भी जो ampere है तो बढ़ाकर लगाना चाहते हैं, अगर आप तीन से छः करना चाहते हैं तो दोस्तों आप इसे डबल करके इसका जो ampere है तो बढ़ा सकते हैं। इसी प्रकार से अगर आपके पास चार हज़ार सात, फाइव थ्री डबल नाइन जो कि एक ampere दो ampere के आपके डायोड हैं, अगर दोस्तों उनका ampere आप बढ़ाना चाहते हैं इसी प्रकार से आपको केवल पैरेलल में करके लगाना होगा, जिससे दोस्तों आपका जो डायोड का ampere है तो बढ़ जाएगा। अगर दोस्तों ये छोटा सा जानकारी आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।